मूवी स्टार्ट होती है और हमारे मेन केरेक्टर का जो फ्रेंड है जिसका नाम होता है मार्क यह हमें दिखता है मार्क अपने फ्रेंड जॉन की घर के सामने बहुत सारे पुलिस ओफिसर्स देखता है अंदर हुआ क्या है यह देखनी के लिए जाता है पुलिस उसे रोकते है पर वो देख लेता है कि जॉन की वाइफ का मर्डर हो चुका है यह देखकर उसे सद्मा लग जाता है जॉन बाहरी स्टेर केस पर रो रहा होता है इसके बार डारेकले हमें छे मेने गुज़र गया है यह दिखता है और जॉन अब इस मर्डर की इन्वेस्टिकेशन करने लग चुका है पार्किंग रॉट में एक आदमी का वो वेट कर रहा होता है यह आदमी जब उसे दिखता है तो उसे वो किर्णैप कर लेता है यहाँ पैरलल में हमें दिखता है कि मांग पर शक चला गया था कि जॉन की वोइफ को मांग नहीं मारा है इसी वज़े से उसे अरेस्ट कर लिया गया था इसकी आज छीरिंग है मांग की वाइफ जिसका नाम होता है लिंडा यह आज आज जॉन का वेट कर रही है क्योंकि जॉन को लगता है कि माख नई मर्डर नहीं किया होगा टेस्टीमोने दे सकता है इसलिए उसका वेट कर दिये पर हमें पता है कि जॉन ने अभी-भी एक आदमी को किर्णाप किया है लिंडा जॉन को कॉल करने का बहुत ट्राय करती है पर जॉन का कॉल ही नहीं लगता तो अपने लॉयर से कहती है तुम ज़रा रुको मैं जल्दी से जॉन के घर जाकर आती हूँ लॉयर कहता है कि ऐसा कुछ भी मत करो हम उसे जबरदस्ते नहीं कर सकती टेस्टिमोनी देने के लिए अगर हमने की तो कुछ ट्रबल हो सकता है पर यह मानने नहीं वाली यह डारीगली जॉन के घर पर जाने के लिए रेडी हो जाती है हमें फिर से जॉन दिखता है और जिस आदमी को उसने किड्नैप किया था उसके हाथ पे रोब बान देता है यादमी कहता है कुछ मिस्सर अंडस्टाइन नहीं हो गए होगी मैंने कुछ भी नहीं किया है प्लीज मुझे जाने दो पर जॉन ये सब मानने वाला नहीं जॉन कहता है कि अब मैं तुम्हें कुछ क्वेशन्स पूछूंगा उसे चोईस देता है कि तुम्हें वैसे भी आंसर करना ही है तो जल्दी से मुझे सब कुछ बता दो यादमी कहता है कि मुझे तुम जो पूछ रहे हो इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है जॉन उसे धमकाता है और कहता है कुछ दिनों पहले तुम यहाँ आये थे तुम क्यों यहाँ आये थे यादमी कहता है कि यहाँ तो मर्डर हुआ था मैं क्यूरेस था इसलिए मैं देखने के लिए आये था जॉन बोलता है मर्डर हुए छे महने हो चुके है अब तुम्हें क्यों curiosity आई है याद में बोलता है कि मेरे वाइफ ने मुझे अभी-भी बता है इसलिए हमें देखने के लिए आये था जॉन इस पर बिलिव नहीं करता एक हटोड़ा लेता है और इस आदमी का पेड़ तोड़ देता है यह scene था murder होने के बाद 6 मैने बाद का अब हमें फिर से murder होने के 5 मैने बाद का scene दिखाये जाता है जॉन की वाइफ का murder हुए हुए 5 मैने हो चुके है पर फिर भी जॉन अभी तक अपने घर पर नहीं गया है वो होटेल में ही रह रहा है आज उसे पुलिस ने बुलवाया होता है पुलिस का पुरा शर जॉन की फ्रेंड मार्क पर ही था इसलिए उन्होंने उसे अरेस्ट कर लिया है अब इस केस को क्लोज कर देते हैं जॉन की वाइफ के कपड़े विगरा सब को सामान उनने as a evidence ले लिया था यही लेनी के लिए वो जॉन को बुलाते हैं जॉन डिस्टर वे क्योंकि उसे नहीं लगता कि उसकी फ्रेंड ने इस सब क्या होगा पुलिस टेशन में पुलिस इन्वेस्टिकेशन की फाइल स्विगरा हो देखता है यह डारेक्ली उठा लेता है पुलिस भी इसे ले जाने देते हैं क्योंकि उनके पास और कुछ कॉपिस है जब इमोटल में फिर से आता है तब हमें दिखता है कि मार्ग की वाइफ लिंडा वहा थी है वो जॉन से बहुत दिनों से बात करना चाहती थी पर जॉन उसे मिल ही नहीं रहा था जॉन पहली बार लिंडा को अंदर आने के लिए मना कर रहा होता है पर लिंडा फिर भी आ जाती है लिंडा उसे कहती है कि मार्ग ने एक अपेल दी है जिसमें वो कह रहा है कि उसने मर्डर नहीं किया है इसकी फिर से hearing होने वाली है अब ये जॉन से पूछ रही होती है क्या तुम कोट में कहोगे कि मा कि यह सब नहीं कर सकता अगर जॉन ने सच मुझ में कह दिया कि उसके फ्रेंड नहीं यह नहीं किया है तो शायद उसके फ्रेंड को कोई भी सजा नहीं होगी लिंडा जॉन से कहती है कि क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारा फ्रेंड यह सब कर सकता है जॉन कहता है कि मुझे कुछ भी पता नहीं है जॉन को पता है कि उसके फ्रेंड नहीं किया होगा पर रियल कल्पिट को अने इसे ढूनना बहुत important है जॉन confused है उसे पता नहीं है कि ये कौन कर सकता है लिन्डा कहती है कि प्लीज आकर testimony देदो पुलिस को मार्क का है जॉन की वाइफ के पास मिला था इसी वज़े से पुलिस ने मार्क को frame कर दिया है लिन्डा रोने लग जाती है और कहती है कि प्लीज हमें help करो जॉन ज़ादा डिस्टब हो जाता है और लिन्डा को घर से बाहर निकाल देता है जॉन पाच महने तक अपने घर ने गया था जॉन अपने घर को फिर से देख नहीं सकता था इसी वज़े से पाच महने तक वो घर ही ने गया उसके landlord का भी उसे call आने लग जाता है और कुछ issues होने लग जाते है इसे वज़े से वो अपने घर में फिर से moving कर लेता है वो घर पोच्टा है जिस तरह से चीजे थी उस तरह से रख देता है कुछ साफसपाई वो करने लग जाता है यह जो सब हम देख रहे थे कि जॉन को पुलिस टेशन में बुलवाय गया था वो अपनी घर में फिर से moving हो गया है यह murder होने के बाद 5 मेने के बाद का scenes थे इसके बाद हम फिर से murder होने के बाद 6 मेने के बाद का scenes देखते है जिसमें जॉन ने एक आदमी को kidnap कर लिया है उसे लगता है कि यही culprit है जॉन ने अभी अभी इस आदमी का पेट दोड़ा है तो आदमी कहता है कि क्यों यह कर रहे हो अगर तुमें लगता है कि साचोच में मैंने यह murder किया है तो पुलिस को तुम यह सब बता दो तुम क्यों मुझे frame करना चाहते हो हमें फिर से पास में ले जाया जाता है इस scene में हम देखते कि जॉन और लिंडा इन दोनों को पुलिस ने बुलवाया है इसे पहले माग को इन्होंने arrest कर ले होता है इन्डा पुलिस से पूछ रही हुथी है कि क्यों आपने माग को arrest किया है उसे लग नहीं रहा होता कि माग ने murder किया है पुलिस केते कि murder scene पर माग का hair हमें मिला है जॉन केता है कि माग हमारे घर पर आता जाता रहता है तो यह बहुत ही normal है पर पुलिस केते तुमारे wife के mouth में हमें उसके hairs मिले थे इसका मतलब है जब murder हुआ था तो माग वही था murder 9 बज़े हुआ था माग कह रहा है कि उस वक्त वो अपने घर पर था पर पुलिस को पता करने का कोई भी जरिया नहीं है क्योंकि उस दिन बहुत ही बारिश हो रही थी उन्होंने अगर CCTV cameras भी चेक किये फिर भी उन्हें कुछ भी नहीं मिलेगा लिंडा उस दिन अपने sister के हा गई थी इसी वज़े से माग घर पर था या नहीं ये भी वो confirm नहीं कर सकती इसके बाद police जान को घर बेच देते और उन्हें लिंडा से और भी कुछ बात करने होती है अब और भी कुछ evidence पुलिस के पास है ये सब लिंडा को समझाते है police लिंडा को कहते है कि हमें लगता है माग और जान की wife का दोनों का offer जल रहा था मार्क जॉन की वाइफ को कॉले से जानता था और इन दोनों का घर आसपास ही था क्योंकि इन दोनों ने मेल कर डिसाइड किया था कि ये दोनों ज़रा आसपास रहने चाहिए ये दोनों फैमिलीज एक दूसरे के अच्छे फ्रेंड्स थी मार्क ने उसके बिजनेस के लिए जॉन और उसकी वाइफ से पैसे भी लिए थे पुलिस के पास मार्क और जॉन की वाइफ के दोनों बहुत बाती करते थे इसके भी रेकॉर्ड से मर्डर सीन से जॉन की वाइफ का फोन गायब था इसका मतलब है Mark इससे cover up करना चाता था Mark ने John की wife को एक message भी लिखा था इस message में था कि please मेरी wife को कोज भी नहीं बताना इन सबसे police ने confirm किया था कि Mark नहीं John की wife को मारा होगा लिन्डा को अब यह सब पता चल चुका है तो डारिकली Mark के पास आती है Mark को सब पुछती है कि तुम वहाँ क्यों गए थे Mark कहता है कि हम दोनों का बहुत ही जगड़ा हो गया था यह जो जगड़ा हुआ था यह भी John की wife की वज़े से हुआ था त्यूकि Mark हमेशा उसके पास जाता रहता था लिन्डा भी शक करने लग गई थी कि Mark का और John की wife का इन दोनों का अफिर है इसी चीज़ को लेकर Mark और लिन्डा का जगड़ा हो गया था Mark frustrated हो गया था और directly John की wife के पास आ गया था उसकी अच्छी friend थी तो उसे वह बात करना चाता था अब Mark लिन्डा से कहता है कि जब मैं John की wife के पास था तब मुझे और एक आदमी दिखा था जो डोर पर आया था इस आदमी के बारे में उसने पुलिस को नहीं पताया है अगर उसने पुलिस को यह सब कह दिया तो यह confirm हो जाएगा कि Mark John की wife के घर पर था पर अभी तक यह confirm नहीं है इसके बाद हमें फिर से present दिखा जाता है John ने एक आदमी को kidnap किया है आज Mark का court था जिसमें John testimony दे सकता था कि Mark ने कुछ भी नहीं किया है पर वो कभी आया ही नहीं Linda John के घर पर आ जाती है वो अंदर आकर देखती है कि John ने किसी को kidnap कर लिया है उसे बुचती ही कि यह सब क्या है तो John उसे सब को situation समझाता है Linda John को कहती है कि इस आदमी को तुम जाने दो इसने कैसी murder किया हो सकता है John को अंदर बसने लगता है कि यह है killer है Linda फिर बोलती ही कि अगर तुमें लगता है कि यह killer हो सकता है तो तुम अब code जलो माग ने यह सब नहीं किया है यह code में बोल दो John अभी भी confused है Linda से कहता है कि इसने अभी तक confirm नहीं किया है कि उसने ही मेरी wife को मारा था जब तक John को मालूम नहीं हो जाता कि कि इसने उसकी wife का murder किया था तब तब वो कुछ भी करना नहीं चाता इसके बाद हमें फिर से पास दिखाये चाता है John अपनी wife की murder का investigation करने लग जाता है प्रैम सेन की photos के पास है तो जिस तरीके से घर था उसी तरीके से सब को जो recreate करता है जिस तरीके से घर में खूल में करा पड़ा था वो सब वो वैसे ही लगा देता है रिंडा फिर से John को समझाने के लिए घर पर आती है कि वो गवाई दे की माक ने ये सब नहीं किया है तो सब घर देखकर वो शौक हो जाती है John फिर उसे कहता है कि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूँ मैं इस चीज से मुवान नहीं कर पा रहा जब तक मुझे पता नहीं चल जाता कि मेरी वाईफ का murder हुआ क्यो था इसके बीचे reason क्या था तब तक मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा इंडा कहती है कि क्या तुम्हें सचुंच में लगता है कि मेरे हस्बंड ने क्या होगा जॉन गहता है कि इसा मुझे नहीं लगता जॉन फिर उसे कपड़ों का स्टैंड दिखाता है जॉन गहता है कि जिस रात मर्डर हुआ था तो यहाँ पर मेरी वाइफ की अंडर्वेर थी दोर पर कोई आया होगा इसलिए उसने उसे कवर कर दिया था अगर उस दिन मार्क आया होता तो वो डारिटली उस अंडर्वेर को बेटरू में जाकर रखाती पर उसे बदा था कि मार्क नहीं है कोई और था इसलिए उसने सिर्फ इसे कवर कर दिया जॉन कोई मालूम है क्योंकि उसकी वाइफ की हमेशा की यह आदत थी जॉन की वाइफ का फेस एक टॉवेल से कवर कर दिया गया था और ये टॉवेल मार्क नहीं उन्हें गिफ्ट कया था जॉन केता है कि माक ये नहीं कर सकता लिंडा फिर से होफफुल बन थी है वो कहती है कि ये सब चीज़े तुम पुलिस को बता सकते हो वो जॉन केता है कि मैंने अल्रेडी बता दी है पर वो इसे माननी रहे जॉन फिर लिंडा को कहता है कि मुझे तुम हेल्प करो हम असली यह किस ने किया था इसे ढून लेंगे इसके बाद हम फिर से प्रेजन्ट में आ जाते है जॉन रूम से बाहर निकल जाता है और जिस आदमी को जॉन ने किन्डेप क्या था उसके साथ लिंडा है यह आदमी लिंडा से कुछ बात करना चाता है लिंडा इस आदमी की मूझ से पट्टी निकालती है यह आदमी कहता है कि जॉन है रियल किलर है मैं उस रात इस घर पर आया था मैंने जॉन को वहाँ देखा था कुछ दिनों पहले लिंडा को भी इशक गया था यह क्यों गया था अब हम देखेंगे लिंडा जॉन को हेल्प करने लग गई थी रियल कातिल को ने इसे ढूणने के लिए एक दिन जब वो घर पर आये तो जॉन की वाइफ का सेलफ़न वहा था यह वही सेलफ़न है जो पुलिस ढूणनी पा रहे है जब जॉन को उसने गन्फरंट किया तो जॉन बोला कि मेरी वाइफ की और मेरी बहुत सारी परसनल फोटो जिसमें थी यह में डारेक्ली पुलिस को नहीं दे सकता था बनने से पहले जॉन की वाइफ ने एक टेक्स लिखा था इसमें उसने एक इनिशियल लिखा था जिसका नाम था एल अब इसे पता नहीं है कि वो क्या टाइप करना चाहती थी मर्डर किस तरह से हुआ होगा इसे फिर से रीक्रियेट करने की कोशिश करी जॉन कहता है कि मेरी वाइफ किचन में थी जब में मर्डर हुआ था मर्डर ने उसका गला दबाने की कोशिश की और ये डारेकली लिंडा का गला भी दबाने लग जाता है लिंडा बहुत ही डर जाती है और दोर की तरफ भागती है जॉन कहता है कि मैं यहीं प्रूव करना चाहता था या अगर तुमें कोई मार रहा है तुम डारेकली डोर के पास भागोगी जॉन की वाइफ पेट्रूम के पास भागी थी योसे बहुत ही सस्पिशिस लगता है पर अब यह सब जॉन ने जो किया है ये देखकर लिंडा बहुत ही डर जाती है लिंडा को शक होने लगया था कि जॉन ने ये crimes कीरा होगा लिंडा फिर अपने husband मार्ग से मिलने के लिए आई थी वो मार्ग से बोली क्या तुमे लगता है क्या जॉन ने क्या हो सकता है मार्ग बोला मुझे इस से फरत नहीं परता अगर जॉन ने चाहा तो टेस्टिमोने देख कर मार्ग को जेल से बाहर निकाल सकता है यही इंपोर्टन्ट है वो लिंडा को समझाता है कि अगर तुम जॉन पर ही शक करने लग गए तो जॉन गवा ही नहीं देगा वो उसे एक खुछ भी ना करने के लिए कहता है अब हमें फिर से प्रेजेंट दिखाय जाता है जो आदमी किन्डैप हुआ है इससे लिंडा बात कर रही है आदमी कहता है कि मुझे जल्दी से जल्दी तुम छोड़ दो पुलिस को कॉल करो और मैं पुलिस को सब कुछ बता दूँगा तुमारा हस्बंड भी फ्री हो जाएगा लिंडा भी इस बात के लिए मान जाती है उसे अंटाय करती है तभी जॉन ये सब देख लेता है जॉन जल्दी से भागता है पर लिंडा दोर बन कर लेती है जल्दी से पुलिस को कॉल लगा देती है जौन एक हतोड़ा लेता है और दर्वाजे को तोड़ने लग जाता है यह दर्वाजा तोड़ कर इस आदमे को मारने वाला होता है तब यह आदमी कहता है कि मैं यही था जिस रात मर्डर हुआ था मैंने उस रात क्राइम सीन पर मार्ग को देखा था लिंडा कहती है यह जूट बोल रहा है यही असली killer है यह आदमी कहता है कि अगर मैं killer हूँ तो यह मुझे क्यों बचाना चाहती थी यह आदमी सच बता देता है कि जब मैंने कहा कि तुम असली killer हो तब यह मुझे छोड़ने के लिए ready हो गई लिंडा सिर्फ यही चाहती है कि उसका husband free हो जाए इसके लिए वो कुछ भी करने के लिए ready है जॉन पूछता है कि अगर सच मुझ में यह सब सही है तो तुम murderous scene पर चाकू लेकर क्या कर रहे थे अब इस आदमी के पास चाकू था यह जॉन को किसे पता है यह हमें flashback में पता दी वो यही मानते थे कि Mark murderer है और उसे सजा होनी चाहिए जॉन का बीपी fix था कि Mark के लिए वो गवाई देगा पर जॉन जब रात में एक सूपर शॉप में गया तो इस शॉप का owner जॉन को जानता था जॉन को बोला कि मेरे पास कुछ है तुम्हें दिखाने के लिए जिस रा के खिलाब बहुत जादा सबूत है जॉन ने फिर एक पुलिस ऑफिसर को बहुत सारे वैसे दिये इस पैसों के बदले में वो नंबर प्रेट किसकी थी यह information जॉन ने निकल वाई इसके बाद वो उस आत्मी के पास गया और किर्नाप करकर लेकर आ गया फिर से प्रेजेंट हम देखते हैं तो उस आदमी से मार का पूछ रहा है कि उस रात वो वहां क्या कर रहा था उसके पास वो नाइफ क्यों थी यह आदमी फिर सब कुछ कहने लग जाता है यह आदमी केता है कि मेरी वाइफ का और मार का चक्कर चल रहा था मैं मार का ही पीछा कर रहा था दरवाजा खट-कट आया था तभी मुझे वहां मार्क दिखा मुझे लगा कि मार्क का और मेरी वाइफ का चक्कर नहीं चल रहा है और उसके बाद में वहां से निकल गया जॉन को अब 100% लगता है कि उसने फ्रेंड नहीं किया है लिंडा फिर से उसे समझाने लग जाती है कि तो फिर से सोचने लग जाता है वो सुचता है कि उस राद अगर मार्क आया था तो अंडर्वेर हॉल में ही क्यों थी फोन पर उसकी वाइफ जब मैसेश टाइप कर रहे थी तो वहां एल लिखा हुआ था इसके बाद जिस आदमी को उसने किन्नेप किया था उसने जब बोल अब जान डोर उपन करने ही वाला है तभी हमें दिखता है कि जिस आदमी को उसने किन्नेप किया था उससे लिणा मार देती है चुम्रे मार्क और जो आदमी किन्नेप भाता उसकी वाइफ का अफेर चल रहा था ये चीज जान की वाइफ को पता चल गई थी इसलिए मार्क उसे कहा था कि प्लीज मेरी वाइफ को खुझ भी मत बताना उस राद लिन्डा से मार्क का जगड़ा हो गया था उसलिए वो जॉन की वाइफ के पास गया क्योंकि उसकी अच्छी फ्रेंड थी लिन्डा भी मार्क का पीछा कर रही थी वो भी मार्क का पीछा करते कर थे जॉन की वाइफ के घर पर आ गई जब मार्क वहाँ से निकला तो वो घर में आई उसने जॉन की वाइफ को कहा कि तुमने ये सब क्यों किया है और उसके बाद उसे मारने लग गए उसका गला दबाने के उसने कोशिश की पर उसने रियलाइज किया चो वो कह रही है गलत कह रही है पर तब तक बहुत ही देर हो चुकी थी जॉन की वाइफ डर गई थी लिन्डा पर क्रिमेनल चार्जर लग सकते थे इसलिए लिन्डा ने चाको लिया और जॉन की वाइफ को उसने मार डाला लिन्डा ने जो आदमी किन्याफ हुआ था इसको भी आप मार डाला है लिन्डा जॉन को कहती है कि हम पुलिस को कह सकते है कि इसे आदमी ने मर्डर किया था लिन्डा गिर्गिना ने लग जाती है वो कहती है कि मेरी बेटी है मेरा हस्बंड है हम फिर से भेमिली बन सकते है प्लीज हमें हेल्प करो जॉन को पता है कि लिंडा ही मर्डरर है तो यह मानने नहीं वाला जॉन आगे जा रहा होता है तो हतोड़े से अपने आपको ही मार डाल दिया जिस हतोड़े से मर्डर हुआ था और लिंडा ने भी अपने आपको मारा था पर उस ताइम उसने अपने फिंगर्प्रिंट्स उस हतोड़े पर नहीं आने दिये थे हतोड़े पर जॉन की फिंगर्प्रिंट्स से पुलिस को लगता है कि जॉन ने ही यह सब मर्डर किये थे आगे चल कर जब ये सब चीजे वो देखता है तो लिन्डा ने जिस murder से जॉन की वाइफ को मारा था ये murder weapon उसे मिल जाता है लिन्डा ने कुद कुशी करने कोशिश की थी वो hospital में थी और अब वो फिर से होश में आ चुकी है जॉन पुलिस को कुछ भी नहीं कहता और ये सजा खुद काटता है जॉन की फैमिली तो बरबात होई चुकी है अपने फ्रेंड को एक चांस मिल सकता है अच्छी लाइफ जीने का इसलिए सब कुछ इलजाम वो अपने आप पर ले लेता है यहीं मूवी एंड हो जाती है विरसे मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक यू